भावेश जी, ऐसी सिचुएशन में जब बीजेपी ने बहुत बड़े कदम उठाए हैं, बीजेपी ने अपने केंद्रीय मंत्रियों को मैदान में उतार दिया है, सांसदों को विधायकी का चुनाव लड़ाया जा रहा है, ये जो आंकड़ा अभी 110 तक पहुंचता हुआ नजर आ रहा है, इसमें कितनी तब्दीली हो सकती है? क्या कह रहे हैं आपके नंबर्स?
देखिए, मैं अपने नंबर तो अभी रिवील नहीं करूंगा, अदरवाइज हमारे जो सरप्राइज फैक्टर है कुछ दिनों में आने वाले वो ख़त्म हो जाएगा। इस नंबर पे ही बात करते हैं जो अभी हमारे सामने। देखिए, इस नंबर में कुछ चीज़ें बहुत कंफ्यूजिंग है। जो वोट परसेंटेज का जो गैप है वो बहुत कम है, जिसके थ्रू यदि देखिए, यदि कांग्रेस का वोट शेयर यदि फोर्टी, फोर्टी वन के आसपास यदि आ रहे तो इसका मतलब ये होगा कि जो सीटों का जो कन्वर्जन होगा जो इतना कम नहीं रहे, ज़्यादा one, one, one thirty five के आसपास रहेगा, जहाँ तक मेरी मैथमेटिक्स कहती है। खैर चलिए, अब उनका अपना अलग मैथोलॉजी है जिसके थ्रू से करते हैं। अभी जो रियलिटी है, जो ग्राउंड है, देखिए बीजेपी बहुत मेहनत कर रही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अपने केंद्रीय मंत्री से लेकर जितने भी समय एक है कि एक लास्ट ऑप्शन जो बीजेपी के पास है उन्होंने वो लिया है। वो अब कितना काम करेगा नहीं करेगा वो आने वाले वक्त में करेगा। लेकिन बीजेपी की जो कमज़ोर नस है वो चंबल रीजन है। बीजेपी पिछली बार जो सत्ता से बाहर हो गई तो चंबल रीजन के वजह से हो गई थी। अब वहाँ पे यदि वो सिंधिया को नहीं उतारते तो फिर ये जो सरप्राइज फैक्टर जो अभी इन्होंने कई सारे मंत्रियों और सांसद को उतारा, उसका कोई बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिला। इनफैक्ट मुझे जहाँ तक लगता है कि यदि वो नरेंद्र सिंह तोमर को वहाँ पे उतारे और सिंधिया को नहीं उतारते तो शायद उनका एक अलग गलत मैसेज भी जाएगा और बीजेपी को शायद उसका और ज़्यादा खामियाजा उतरना पड़ सकता है, क्योंकि एक अलग गुट वहाँ पे बनता है। बीजेपी ऑलरेडी वहाँ पे तीन पार्ट में डिवाइडेड है, एक और पार्ट में डिवाइड हो जाएगी तो बीजेपी के लिए उस रीजन में और ज़्यादा नुकसान होगा।
सज्जन जी, इस गुटबाजी को खत्म करने के लिए या इस, इस गुटबाजी का सोल्यूशन ढूंढने के लिए बीजेपी ने रणनीति बनाई कि हम कलेक्टिव लीडरशिप के साथ चुनाव लड़ेंगे, किसी चेहरे को प्रोजेक्ट नहीं किया जाएगा, जो एक्सपेरिमेंट 2017 में उत्तर प्रदेश में किया था उसी से आश्वस्त नजर आ रही है फिलहाल अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें। ये जो नंबर्स आ रहे हैं ये नंबर्स बदल सकते हैं, क्या बीजेपी के लिए कोई खुशखबरी आ सकती है या कांग्रेस यहां पर लीड बनाकर रख सकती है चुनावों तक?
देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। वहाँ पे एंटी इनकम्बेंसी है बिल्कुल, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसमें आप देख लें करप्शन के चार्जेज हो या परसेप्शंस हो, जो युवा हैं, महंगाई वगैरह का जो तमाम आपको हर राज्य में किसी भी पार्टी की सरकार हो वो दिख रही है और एंटी इनकम्बेंसी है। लेकिन जो मध्य प्रदेश की जो एंटी इनकम्बेंसी है वो मैनेजेबल एंटी इनकम्बेंसी है। जरूरी नहीं है कि एंटी इनकम्बेंसी हर मामले में रिवर्सिबल न हो। तो जो इनका एक तरीका है बीजेपी का जो बिग वेट्स को उतारने का, आप देखें तो उसमें चुनाव इस बार बिल्कुल कैंडिडेट सेंट्रिक हो गया है। इस बार पार्टीज का वेट बहुत, कांग्रेस ने भी अपनी इंटरनल स्थिति पहले से थोड़ी सी इस मामले में अच्छा किया है कि दिग्विजय सिंह और कमलनाथ के बीच में एक समझौता है, तो बहुत ज़्यादा फैक्शनलिज्म का उन्हें चुनौती नहीं है। किंतु बात यह है कि वहां पे कांग्रेस एंटी इनकम्बेंसी का लाभ अंत में बहुत ज्यादा क्यों नहीं ले पाएगी? क्योंकि आप देखिए, एंटी इनकम्बेंसी का लाभ लेने के लिए एक ऐसा नेता चाहिए जो केवल मैनेजेरियल पॉलिटिशियन ना हो, बल्कि वो पॉपुलर हो जो स्विंग कर सके।
हम्म।
जैसे कर्नाटका में केवल डीके शिवकुमार रहते जो मैनेजेरियल पॉलिटिशियन है, तो उससे बात नहीं बनती। वहां पे सिद्धारमैया थे, राजस्थान में गहलोत हैं, लेकिन कमलनाथ में वो बात नहीं है। तो बीजेपी की जो ये प्रयास है अभी डैमेज कंट्रोल का कि बिग वेट्स को भी उतारें और कैंडिडेट के मामले में पार्टी अगर बहुत ही बारीकी से हर सीट पे सही कैंडिडेट देती है, तो हमें लगता है कि मध्य प्रदेश के जो अभी आंकड़े दिखाए जा रहे हैं इस सर्वे में, वो निश्चित तौर पे बदलेंगे और अंत में हो सकता है कि परिणाम बीजेपी के पक्ष में आ जाए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।